एलो फ्रेंट्स चलिए शाब बरस वेल्कम बेक टू मैं यूटूब चैनल वैशनभी फ्री एजुकेशन क्लास फ्रेंट्स क्लास में आज़ेगी चल्दी से पटाफट से और क्लास को सभी तक शेयर करतीजे क्योंकि जो क्लास चल रही है वो बहुत इंपोर्टेंट है आपक शुबह 7 बजे होती है ठीक है याद रखना है सुबह 7 बजे होती है एक सेकेट फिर से बताते हैं देखे पहली जो क्लास होती है आपकी सुबह 7 बजे होती है जिसमें हम आपका फास्ट रिवीजन करवा रहे हैं बहुत फास्ट वे में रिवीजन करवा रहे हैं जितनी भी मालूम होना चाहिए Google पढ़ा रहे हैं ठीक है जो भी बचे यूपी टेट, सी टेट, सुपर टेट या फिर वीपेस्टी का एक्जाम देने वाले हैं या फिर अधर कोई एक्जाम देने वाले हैं जिसमें Google पूछा जाता है तो वो लोग इस क्लास में पढ़ सकते हैं ठीक है तीस्टी क्लास की बात करें शाम को 7 बजे करवाते हैं ठीक है शाम को 7 बजे जो आप लोग अभी देख रहे हैं इसमें हम आपका जो है 10,000 questions कंप्लीट करवा रहे हैं ठीक है तो ready है सभी लोग, सभी को पता चलिया कि कैसे आपको तैयारी करनी है, कौन-कौन से टाइम पर आपको जोड़ना है, समझ में आ गया, चलिए अब अपनी क्लास को start करते हैं, एक बड़ जल्दी से क्लास को share करेंगे सभी तक, फिर अपनी क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं, है आगे, शाबास clear है, तो यहां तक हमने इसके पहले करवाया था, याद है किसी को, भूले तो नहीं है आप लोग, बताइए, यहां तक हमने, जो last class हुई थी, उसमें हमने आपको पढ़ाया था, 40 question तक आपका करवा दिया था, बताइए सही है ना, आगे बढ़ें इसके, चलिए, तो 41 से हमें start करना था, जिसमें पूछा जा रहा है, रंगोली जो है, कहां पर बनाई जाती है, बताइए, canvas पर, जमीन पर, कागज पर, दीवार पर, बताइए, रंगोली कहां बनाई जाती है, सभी लोग करें एक साथ, बताइए, हां लोग कला चल रहा था आपका topic, ठीक है, चलिए, आज आईए, फटा-फट से बता दीचे आप लोग, 41 नंबर में क्या होगा right answer, रंगोली कहां बनाई जाती है, बिल्कुल सही है, जमीन पर बनाई जाती है, ठीक है, विविन जो, मतलब, काफी सारे रंगों को लेकर, रंगोली बनाई जाती है, सभी जा 42 नंबर पर आएंगे, 42 वा question है ये, सभी लोग एक साथ करेंगे answer, जल्दी से, फटा-फट से, 42 का C दे रहे हैं, शाबबास, गोन, मिले, मिट्टी के रंग, आपको बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, option C वालो, बिल्कुल एक दम, correct हो, आपका C हो जाएगा, आगे चलते करेंगे एक साथ, हाँ, सभी लोग बताएंगे, बिल्कुल, option C बता रहे हैं, बिल्कुल सही है, बिहार की है, आपको याद रखना है, चलिए, next पे आते हैं, ये TGT 2010 का question है, चलिए, पूछा गया है, जमना देवी किस प्रकार की लोकला से संबन्द रखती है, बर्ली से, भील पितोरा, मधुबनी से, मानणा से, जमना देवी का संबन्द पूछा गया है, आपसे 44 नंबर पे, बिल्कुल, option C वालों, एकदम गईकर को मधुबनी, बिहार से, आपको याद का संबन्द मिलता है, ठीक, चलिए, next पे आते हैं, दिया है, वर्ली चित्रकार की है, मध बताईए, बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत अच्छा अंसरा आ रहा है, शाबस, वर्ली बहुत बार, मैं, वॉइस क्लियर नहीं है, वॉइस क्लियर नहीं है, सही तो आ रही है भाई, बिल्कुल सही है आवाज, ठीक है, चलो, 45 नंबर पे क्या होगा, हाँ, बिल्कुल, option E हो बिल्कुल, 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 सबी लोग बताएंगे 47 नंबर पे क्या होगा 47 पे बिहू शाबास असम का आपका करिक्ठ हो जाएगा बिहू है आगे पटुवा चित्र कहां से संबंदित है बताना है आपको मधुबनी से होगा कोटा से काली घाट से लाल घाट से पटुवा चित्र आपको बताना है क्या होगा राइक आंसर सही तो आ रही है भाई बिल्कुल सही है आवाज बिल्कुल सही है एक दम ठीक है पटुवा चित्र पूछा गया है आपका तो क्या है 48 पसी बिल्कुल सही दिया है काली घाट आपको सही हो जाएगा ठीक है बंगाल राजजी की एक प्रिशिद लोककला शैली को काली घाट शैली के नाम से जाना जाता है ठीक है और इसी शैली में बने चित्रों को क्या कहते हैं पटुआ चित्र कहते हैं याद रखना आप लोग ठीक है, चल, आगे, तन्खा, कुंडलित, चित्र, किस राज्य में पाए जाते हैं, लद्दाफ में, कश्मीर में, हिमाचल में, पंजाब में, सभी लोग बताएंगे एक साथ, तन्खा, कुंडलित, जो चित्र हैं, किस राज्य में पाए जाते हैं, बताएंगे, क्या होगा राइट आंसर तंखा वेरी गूड लद्दाफ बता रहे हैं आप लोग अच्छा लद्दाफ होगा इसका राइट आंसर क्या होगा शाबास हिमाचल हो जाएगा ठीक है option C वालो एकदम correct हो ठीक है तंखा कुंडिल चित्र जो है ना इमाचल प्रदेस का प्रशिद लोग चित्र है और इसको जो है ना वो च्छतों और दीवारों पे बनाये करते हैं ठीक है याद रखना आप लोग चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर पच्चासवे नंबर पे ये PGT 2004 में पूछा गया था बताना है मधुबनी लोग चित्र किस प्रदेस की है देखिए ये question TGT में पूछा गया है PGT में भी और आपका जो वाला है KBS KBS में भी पूछा गया था DSSB में भी पूछा गया मतलब हर एक्जाम में पूछा जाता है तो क्या है option A बिल्कु सही है बिहार का आपका correct हो जाएगा next पर आते है दिया गया है लीजिए बताओ जल्दी से 51 का कैसे मिलान होगा इसका जल्दी से बताओ वर्णन नागिन जाएगी नागिन डांस चल रहा है दर पे चलिए इसका मिलान करना है देखिए लोकला शैली दी है इन्होंने देखिए जो गुजरात है न ये कहा के लिए famous है ये समझे पहले गुजरात जो है ये अपभेंश शैली के लिए famous है ठीक है याद रखना तो इसको मिला के ही wyगा है Elefanta जो है Elefanta काहे के लिए ancient kara के लिए झिया है Elefanta हो जाएगा रखना के लिए फिर दिया है वैशाली वैशाली की बா? करेंगे अगर हम तो वैशाली जो हो जाएगा वो लोग कला है एक तरह की कि कि के लोग कला शैली से संबंदिद हो जाएगा वैशाली पटना जो है यह बाजार शैली के लिए प्रशिद्ध हो जाएगा तो इस तरह से इसका मिलान हो जाएगा ठीक है हां चलिए आगे चलते है नेक्स्ट पर इसमें काखा लिखा है ना इसलिए लिखके नहीं बता पाते हैं आगे चलते हैं बावन नंबर पे जामिती रूपा कारों का प्रियोग किस लोग कला में वो लब्द मिलता है बताइए सांजी में, मांडना में, अलपना में, आगोरी में क्या होगा राइट आंसर बताईए हाँ सभी करेंगे एक साथ बावन नंबर पे फटा-फट से करना है आप लोगों को बावन को बता रहे हैं अलपना अच्छा बिल्कुल सही बात है अलपना ही आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा ठीक है चल आगे चलते हैं कल जो है न हम आपकी ग्राफिक कला स्टार्ट करेंगे कल बिल्कुल एकदम न्यू टॉपिक स्टार्ट होगा कौन सा ग्राफिक कला तो सभी को ग्राफिक कला के लिए जोड़ना है ठीक है सभी लोग जोड़ेंगे एक साथ बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है आपके एक्जाम के लि हमें पर चित्र हैं। तो सभी को लेगे आनाना Number एक inपॉरटे fakorec चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पर दिया है पच्पन नंबर पे वुट कटिंग प्रक्रिया के विलोम काल क्रम का चैन करना है बताइए क्रम की अनुसार पूछा है इसने क्या होगा राइट आंसर 55 पर थेयोरी के साथ ही करवा देंगे परिशान मत हो ये बताइए इसको क् पच्पन नंबर पे थेयोरी के लिए आठ बजे जोड़ना रिवी काव जी ठीक है बाकि यहां क्वेश्चन और क्वेश्चन से जितने भी रिलेटेट फैक्ट होते हैं वो ही बताते हैं इदर पे हम ठीक है तो क्या है इसका राइट आंसर आप लुग दिया है पच्पन का सी एकदम दिया है सुमन यादा उन्हें बेरी गुड बहुत अच्छा उप्चन सी ही सही हो जाएगा प्रेसिंग इंकिंग और इंग्रैमिंग ज्रॉइंग ठीक है विलोम कालकरम पूछा है उल्टा ठीक है याद रखना आगे नेक्स्ट पे आते हैं लीजे इनका फिर से म पूछा है इसमें अच्छा हाँ मिलान पूछा है इसमें फिर से बताइए मधुबनी कहां की है फड कहां की है वरली कहां की है पटचित्र कहां की है बताओ चल्दी से 56 नंबर पे क्या होगा राइट आंसर इसका सभी लोग मिला कर बताएंगे फटा फट से मधुबनी की ब B का, 1 हो गया वर्ली कहां का है? महारास्ट का है C का, 3 हो गया पड़चित्र जो है ये कहां का है? उडिशा या पश्चिम बंगाल बोल दीजिए तो D का, 2 हो जाएगा इस तरह से आपका, मिलान हो जाएगा ठीक है? चले आगे चली बढ़ते हैं आगे दिया है मधुबनी लोग चित्र किस राज्य का है राजस्थान का है मध्य परदेश का है बिहार का है पस्चिम बंगाल का है फटा फट से बताएंगे आप लोग मध्य परदेश की कौन से राज्य का है सभी को करना है बहुत बार पूछा जाता है ये बियेच्चियू आर्ट का है ये question option C होगा बिहार का है ठीक है चले आगे चलते हैं मद्ध परदेश की कौन सी परंपरागत कला नहीं है बताइए पिथोरा है मिथिला है गोंड है चितेरा है ये आपको बिल्कुल सिरट लेना है इस question को ठीक है सभी लोग बताइए जल्दी से सभी लोग बताइए एक साथ सभी लोग बताइए फटा फट से बताइए जल्दी से क्या होगा इसका right answer बिल्कुल मिथिला कला होगा इसका right answer ठीक है मिथिला कला जो है यह आपकी बिहार की है बागी जो देख रहे हैं पिथोरा गोंड चितेरा कला यह सब कहां की है MP की है आपको याद रखना है ठीक है चलिए बढ़ते हैं आगे next question पे दिया है मधुबनी शेली में प्रायाह चित्र को किसमें चित्रत करते हैं ताड़ पत्र पे कागज पर वस्त्र पर इनमें से कोई नहीं 59 पे बताएंगे आप लोग क्या होने वाला है इसका राइट आंसर जितने questions करवा रहे हैं आप लोगों ने अगर पढ़ लिए तो हूब परसेंट रिजल्ट भी आएगा आपका 59 पे बताना है आपको तो मधुबनी शेली पर प्रायाह चित्रों को कैसे चित्रत करते हैं बताएं जल्दी से क्या होगा सभी लोग करेंगे एक साथ देखो एक चीज याद रखना देखो पहले मधुबनी देखो इसमें जो है ना ताड़ पत्र भी हो जाएगा कागज भी हो जाएगा वस्तर भी हो जाएगा ये तीनों ही आपका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है याद रखना आप लोग चलिए आगे चलते हैं next पर आगे बढ़ आते हैं तो दिया है गुदना कला की प्रभा को और किस नाम से जानते हैं बताइए क्या होगा हाँ all of above हो जाएगा very good बहुत अच्छा अंग लेखन रंग लेखन आलेखन रेखा आलेखन साथ नंबर पर बताना है गुदना कला वही है अपने सरीर पर जो गुदवा लेते हैं अंग आलेखन हो जाएगा ठीक है गुदना को ही ना पच्छे का या अंकन भी बोलते हैं ये भी पूछा जाता है क्या बोलते हैं पच की जो नस होती है उसमें छेट करके न अंदर लकडी के कोईले के मतलब चूरन होता है या फिर राख कह दीजे उनको रंग करके घुसेड दिया जाता है वही उपर से हमेशा बनी रहती है ऑप्शन ए होगा नेच्ट पर चट्यस गड़ी इस्त्रियां सबसे ज़्यादा क्या पसंद करती है गुधना मांडणा अल्पना सांजी बताइए क्या होगा अच्छा पताए किसी को गोधना जो है यह कहां की लोकला है यह बताओ जल्दी से पहले गोधना कहां की लोकला है यह आपको बताना ह हाँ टैटू वही चीज है टैटू इसको बताईए गोधना कहा की है MP की है very good बहुत अच्छा MP की है याद रखना है ठीक है चलो इसको बताओ जल्दी से 36 गड़ी इस्त्रियां सबसे ज़्यादा क्या पसंद करती है गोधना बिल्कुल सही है गोधना आपका right answer हो जाएगा ठ पर दिया है लोग कला लोग चित्रकला में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग होता है बताएंगे सभी लोग क्या होगा रासाइनिक खनेज सिंथेटिक क्रतिम बताइए लोग चित्रकला में किस प्रकार के रंगों का यूज होता है सभी लोग करेंगे हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है खनिज का यूज होता है ठीक है लोक कला में खनिजों का यूज होता है जैसे जैसे मतलब लाल और हरा गुलाल का यूज कर लेते हैं लाजवर्दी रामरज चूना खडिया हरी मिर्च इन सब का यूज करते हैं ठीक है आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है 63 आपको बताना है बताईए राजिस्थान की लोग चित्रकला सहापुरा पुछा है शहापुरा की फड़ चित्रों से जानी जाती है क्या ये सही है राजिस्थान की लोग चित्रकला उडिसा के पड़ चित्रों से भी जानी जाती है बताईए क्या दिया है ना एक नंबर में ये तो बिल्कुल एकदम करेक्ट है लेकिन ये चीज गलत दी हुई है तो आपका जो सही होगा ना ए सही है लेकिन आर को गलत कर दिया है धर ठीक है option ए सही हो जाएगा चलिए आगे बढ़ जाते हैं फिर से वैसा ही question आपसे पूछा गया है लीजे बता दीजे पूछा है लोग कला में दैनिक जीवन की उपयों की पिरतेक वस्तु अलंकरत और सुंदर बना दी जाती है क्या ये बात सही है बताना है दूसरा है क्योंकि लोग जीवन में जीवन सरल और आप परिश्क्रत रूप में होता है अताहा लोग कलाकार ऐसी दैनिक वस्तों की निरस्ता को दूर कर उन्हें सजीव विंजिकों में बदाते ये भी बिल्कुल एकदम करेक्ट बात है मतलब दोनों ही सही है ओनली बन नहीं पगलू और एक ये राजाजी वाला जो भी है बस यही दो शब्द हमें सुबह से साम हो गई सुनते सुनते हो गया पता नहीं कितना आनंद आ रहा है लोगों को इस गाने में यही थोड़ा सा चेंज कर लो भी या और भी गाने है यही दो गाने लगे हैं सुबह से हाँ इसको है राजिस्थान का खनिज मतलब खनिज मतलब यही होते हैं प्राकितिक रंग जो हमें प्रकति से प्राप्त होते हैं ठीक है हाँ राजिस्थान की बात हो रही है तो राजिस्थान के बारे में हमने बहुत पढ़ा है फड़ और कावण के बारे में है ना आगे चलेंगे महार स्ट्रह था किसका संबन मिलता है इह पर हमारा से क geçer परंप्रा से संबने तो यह से हैं आगा श्रघव हो जाएगा मिद्ध्ध देता निया है कि 2006 पर आते हैं लेस created निर्माड में किस पेड की लिगड़ी पने चलते हैं इसमें सालर के जो मितलब पेड की लगड़ी होती है उसका यहांपर यूज करते हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पर दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन खेरादी सुथार जनजाती के लोग किस लोग परंपरा से संबंदित हैं बताएए खेरादी सुथार जाती के लोग किस लोग कला परंपरा से संबंदित हैं फड से हैं, मानना से हैं, कावर्ड से हैं, नरसल्प से हैं, बताएंगे आप लोग, थोड़ा सा new questions लग रहे होंगे, लेकिन याद रखना, question यहीं से फसेंगे आपके exam ले, हम कोई भी कोना नहीं छोड़ रहे हैं, आपके exam के लिए, कोई भी risk नहीं ले रहे हैं, हर कोने को touch क पीला ईसा है, उलम्पिया है, सभी लोग बताएंगे बताएंगे सभी लोग बताएंगे, एक साथ फटा-फट से चली, बिल्कुल, तो आंसर क्या है, राइट आंसर आपका बिल्कुल तो ये है पीला ईसा आपका एकड़म सही हो जाएगा ठीक है, पालगॉंग की बात करेंगे, इनका जन्म कम होता है, 1848 में होता है, याद रखना है, ठीक है, चली ये जो सरकस बना है ये चित्र किसका है, पता है किसी को याद रखना, जो सरकस है ये जोर्ज सोरा का चित्र है किसका है जॉर्ज सोरा का है और ओलंपिया की बात करें तो ओलंपिया किसने बनाया है एडवर्ड माने ने बनाया है किसने बनाया है पता है ना एडवर्ड माने ने बनाया है आपको याद रखना है ठीक है चल आगे चलते हैं नेक्ट पर तो पोंगल किस राज्य का चर्चित पर्व है ये बताना है पोंगल के बारे में बताईए पोंगल की बात हो रही है ये कहां का है लोकनित पर्व बताना है पोंगल एक होता है पोंगल एक होता है अट्टूकल पोंगल पोंगल अट्टूकल पोंगल देखें केवल पोंगल लिख किया जाए तो आप याद रखना कहां का हो जाएगा तो केवल पोंगल की बात हुई है यहाँ पर तो हम तमिल नाडू लगाएंगे ठीक है चल आगे चलते हैं दिया है मधुबनी लोग चित्र किस राज जुका है बताईए राजस्थान, मद्ध प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल फटा-फट से बता देंगे, बहुत बार पड़े हैं, सीधे आंसर पर बढ़ते हैं, ठीक है, बिहार हो जाएगा आगे नेक्स्ट है, मधुबनी शेली, किस राज जिमें विक्सित होती है, बताईए नॉटिफिकेशन नहीं आया आज, चली कोई बात नहीं बताईए क्या होगा, मधुबनी, अरे फिर से वही पूछ लिया है भाई, बिहार ही आपका राइट होगा, चलो आगे चलते हैं, भारत, दिया है उत्तर भारत का कौन से शास्त्री नृत है, बताईए 72 का क्या होगा राइटांसर, आपका बताईए बिल्कुल, तो उत्तर भारत का शास्त्री नृत्त पूछा है, याद रखना कथक, ठीके बिर्जू महराज, पंडित विर्जू महराज किसे संबंदित है, कथक से ही है ठीके, याद रखना कौन से घराने से हैं, लखनव घराने से हैं, याद रखना यह बहुत पूछा जाता है नके बारे मेंые, ठीके कतकली की बात करें कहा का शास्री नत्य है केरल का है कुचीपुडी कहा का है आंध्रिप्रदेश का है भरतनात्यम कहा है तमिलनाडू का है याद रखना ठेक है बहुँत पूछे जाते हैं ये सब ठेक है चलिए आगे बढ़ जाते हैं next question पे तो बटाना है बताओ फटा फट से छाप दो लोग कला निरत्य के रूप में विहू को किस राजज़ अरे विहू का बारे में पूछ दिया है बताओ जल्दी से पढ़ चुके हैं अभी अभी याद रखना असम आपका राइट आंसर हो जाएगा बिहू के बारे में 73 राइट आंसर होने वाला है आपका क्लियर आगे बढ़ें आगे चलते हैं नेक्स्ट पर दिया है लोगडी किस महीने में मनाये जाता है बताओ जन्वरी अक्टूबर में दिसंबर में मार्च में बताओ जल्दी से लोहडी किस महीने में मनाते हैं कल ग्राफिक कला स्टार्ट हो रही है सभी को जुड़ना है शाम को साथ बचे और सभी को लेकर आना ठीक है क्योंकि ग्राफिक आर्ट से बहुत क्वेशन बनते हैं और आप लोग नहीं पढ़ते हैं कहा है किसी को लोहडी पंजाब में मनाते हैं आघे चलते हैं नेक्स्ट पर नेक्स्ट पर चलते हैं हाँ हाँ सब पढढा देंगे हम आपको परिशान मत हो ये वही topic उठा रहे हैं जो tough है पहले बताइए कुमाओ की लोग कला का नाम क्या है सांजी है रंगोली है एपन है मधुबनी है बताइए हाँ हाँ एस्टेट में भी पूस्ता है very good 76 का बताइए कुमाओ की लोग कला का नाम क्या है देखो बहुत अच्छा काना बजा है थोड़ा सा माइंड अच्छा हो गया थोड़ा सुनके चलिए तो क्या है इसका एपन हो जाएगा आपका ठीक है बहुत अच्छा अंसर कर रहे हैं very good चलिए आगे बटते हैं दिया है किस तेउहार में जल्ली कट्टू सम्मंदित है जल् कहा है यह आपको बताना है और फिर आपको बताना है कि किस सम्मंदित है बताओ अच्छा मैं कुमाओ से हूँ शाबबास चलिए इसको बताई जल्ली कट्टू के बारे में ससत्तर प्याओ बेटा आओ जल्ली से फटा-फट से ससत्तर का ए दे रहे हैं बिल्कुल सही है यादर है, ठीक है? चलो. पता है यहां इसमें क्या होता है? साणों के बारे में, मतलब साणों को, साणों की लडाई होती है, ऐ giorno कुछ होती है, साण yeah,直接 my lucky Lucy, बैलों से mismo उसके राजेस्थान का है जो है इसम का है लाव॓नि है शु도ह और फिम आसम का है और याद लखना में आपको चले आगे एक चीज इसमें याद रखेगा गूमर के बारे में कि इसको जो है ना भील जन जाती करती है भील जन जाती इस इस नृत को करती है ठीक है आगे यह कलमकारी किस प्रदेश का प्रशिद प्रिंट है बताओ कलमकारी पूछ लिया गया है और बहुत बार पढ हो रही है और यह ना एक त्रह की हस्त कला है मतलब हाथ की कला है एक त्रह की जिसमें हाथ से सूती कपड़े पर रंगीन ब्लॉक से छाप बनाए जाती है यह चीज याद रखना आप लोग तो कलमकारी कहां कि है अपने आंधर प्रदेश की है चलो बढ़ते हैं आगे गार अलपना वीडिका क्या बोलेंगे इसको बताईए अच्छा ओप्शन यह बता रहे है बिल्कुल सही है रंगोली ही कहते हैं बिल्कुल करिक्ट बात बोली है रंगोली ही बोलते है ठीक है चलो आगे दिया है आजका लास्ट क्वेस्ट्ट्ट की यूपी के बृज छेत प्रचलित प्राचीन लोग्रृत कौन सा है गोन्ड है राउत है रासलीला है भांगड़ा है गैनो Самी है च्छेतल की बात हो रही है बताओ जल्दी से, क्या होगा? देखो, राउत नाच जो है ना, यह आपका ब्रजशेत्र में है, प्लस आपका, जो कौन सा नर्तु होता है, भाई? एक ब्रजशेत्र का बहुत फेमस नर्त है, थोड़ा सा नाम लोग हमें याद नहीं आ रहा है, रासलीला भी आपका, यही मतलब मत्रशेत्र का ही है, ठीके? इसको भी बोलेंगे, मतलब दोनों ही आपका यहाँ का सही हो जाएगा, गोंड के बारे में आप लोग ने जान लिय बरसाना, बरसाना होली कहां खेली जाती है, बरसाना कहां खेली जाती है, वो भी आपके मत्रशेत्र से ही है, यह सब चीज़ें आप लोग याद रखना, ठीके? हाँ, एक से अधिक वाला हो जाएगा, मतलब दोनों ही आपके एकदम correct बात हैं, ठीके? तो यहाँ से आपके आपके जितने भी questions थे ना, वो complete हो जाते हैं, ठीक है? हाँ, कल से जो है, आपका graphic art स्टार्ट होना है, कल से आपके graphic art स्टार्ट होना है, graphic color और इसके जो questions हैं, वहुत important है, ठीक है? आप लोगों ने पढ़ा तो है, लेकिन आप लोगों को questions नहीं है, मालू, कि कैसे questions इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है? जैसे उसमें पूछ लेगा कि, अच्छा चलो हम questions पूछ लेते हैं, कुछ graphic art के कुछ questions पूछ लेते हैं, ठीक है? चलिए, तो पहला question आपको बताना है, कि briar, एक briar होता है, briar को हम किस नाम से जानते हैं? किसी को पता है, briar को किस रूप में भी बोल देते हैं, कोई-कोई, briar या briar, briar भी बोल देते हैं, शाबास, बिलकुल सही बताया है, rubber roller की रूप में इसका यूज होता है, बिलकुल सही बात है, अच्छा बताओ, शेरी graphie शब्द जो है, ये किस प्रकार की छपाई के लिए यूज होता है, बताओ जल्दी से, से बहुत सही, राहुल गौतम, वेरी गुड, फुर्शत के पल, इर्शाद, राम लखन, बहुत अच्छा अंसर दिया है, शाबास, तो इसका यूज किस में करते हैं, सिलक, इस स्क्रीन में करते हैं, चलो, दो-चार question और पूछ लेते हैं, ठीक है, दो-चार question और पूछे हैं बताएंगे आप लोग, चलिए, पूछ लेते हैं, आपको बताना है कि offset printing में image कैसे reproduce होती है, बताएं, घटी हुई होती है, या फिर अस्त व्यस्त होती है, या फिर विप्रीत होती है, या फिर same to same होती है, बताएं, offset printing में जो image होती है, कैसी हमें सो होती है, बताओ जली से, क्या होगा इस कराइट आंसर उल्टी होती है समान होती है राहुल को अतम बिल्गुल सही बात बदाई है जैसी होती है same to same वैसी ही होती है मतलब जैसी हमने दी वैसा ही हमें result मिला यह चीज होता है ठीक है उल्टी नहीं होती है अच्छा बताओ कि पहली प्रिंटिंग प्रेस और चल टाइप का अविश्कार कौन से देश में होता है चीन में होता है जापान में होता है जर्मिनी में होता है भारत में होता है पता है किसी को पहली प्रिंटिंग प्रेस और चल टाइप का सिवानी जी आप बार बार पढ़ते रहे हम इतने बार पढ़ा दी है ना कि बिल्कुल से डट गया है सभी को जादा तर लोगों को बिल्कुल सही जापान वालों गलत हो बिल्कुल एकदम जर्मनी आपका सही हो जाएगा ठीक है विश्व लेविल की बात करें अगर तो जर्म दमदार क्लास होने वाली है ठीक है तो आपको बस जुड़ते रहना है जितना पढ़ा देंगे उतना आपको पढ़ते रहना है ठीक है अच्छा बताओ जल्दी से एक क्वेशन और पूछ लेते हैं फिर आफ करते हैं ठीक है एक क्वेशन कौन सा पूछें भाई आपसे दि ठीक है ग्राफिक्स के लिए कौन से सॉफ्ट्वेट का यूज करते हैं बताओ MSWर्ड का करते हैं पेंच मेकर का करते हैं एमआएंश पावरपॉइंट का करते हैं या फिर पोलर कोरल ड्रा βेल्द अच्छा शाबास कुन्दन कुमार बेरी गुड फुरशत के पल बेरी ग पुरसत के पल बोलते हैं तो लोगों को लगता है कि मैं पता नहीं कौन सी दुनिया में कोई हैं ठीक है हां तो कोरल ड्रा ही आपका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है तो बाकी की जो बढ़ियां मज़ेदार तरीके से क्लास होगी न वो कल ही होगी ठीक है तो कल सभी को पढ़ते हुए चलना है ठीक है उमीद है क्लास पसंद आई होगी और आठ बजे जरूर जुड़ा करिए आप लोग आठ बजे जो क्लास करवाते हैं आज तो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट क्लास होने वाली है मौर्योतर काल को पढ़ाना है और मौर्योतर काल में आप बुद्ध महात्मा बुद्ध की जितनी भी मतलब ये जातक कथाएं आप देखते हैं गुफाएं देखते हैं आप लोग गुफा संख्या एक में क्या है गुफा संख्या दो में क्या है ये सबी आपको पढ़ानी है आज ठीक है तो आज जरूर जोड़ना आठ बजे वाली मे पेमस आर्टिस्ट डॉक्टर ये शोधर मतपाल हमारी फैमिली से ही आते हैं अच्छा बहुत अच्छी बात है चलिए बहुत पसंदाई क्लास पूरी हो गई मैं लोकला पूरी नहीं हुई है जितने most most आपके पूछे जा चुके हैं पिछले एक्जाम में वो सारे questions हमने आपको लोकला के करवा दिये हैं अब हम अपने इस तर के जो questions होंगे ना कुछ दिन बात उनको करवाएंगे ठीक आप लोग तो बस पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ बाकि आप लोगों का जब एक्जाम होगा ना तब आप लोग खुद से बोलेंगे कि मैं बहुत full confidence है आप तो बस एक्जाम देना है हमें ठीक है चलिए चलिए तो फिर off करते हैं ठीक है चाबस